PATH FINDER CLASSES में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको Verb पढ़ा रहा हूं और Verb में आज मैं जो पढ़ाने जा रहा हूं जिससे आपको ट्वेल्व में तीन मार्क्स माने थ्री मार्क्स यानी तीन मार्क्स आपके फिक्स हो जाएंगे। ध्यान रखेंगे कि यहां से देता है, तीन मार्क्स का क्वेश्चन देता है और आपको बनाना भी सिखा देंगे कि किस तरह से बनता है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे। यानी हमने एबीसी तक पढ़ा था, डी में पढ़ेंगे Phrasal Verb। Phrasal Verb ये होता क्या है, Phrasal Verb क्या होता है पहले समझ लेते हैं, फिर इसका डेफिनेशन हिंदी में लिख देते हैं एक लाइन का। तो Phrasal Verb का मतलब होता है Verb प्लस प्रेपोजिशन बराबर new meaning meaning of Verb। यानी जब एक Verb के बाद कोई प्रेपोजिशन लगाते हैं तो Verb वाला वो अर्थ नहीं रह जाता है, बल्कि एक नया अर्थ आ जाता है और उसी को कहा जाता है Phrasal Verb। यानी कहेंगे जब Verb के बाद, जब Verb के बाद, जब Verb के बाद विभिन्न प्रेपोजिशंस, जब Verb के बाद विभिन्न प्रेपोजिशन लगा दिए जाते हैं तब, जब Verb के बाद विभिन्न प्रेपोजिशन लगा दिए जाते हैं तब उनका अर्थ बदल जाता है। जब अर्थ बदल जाता है तो ऐसे Verb को ही अर्थ बदल जाता है, तो ऐ-, ऐसे Verb को Phrasal Verb कहते हैं। और ऐसे Verb को Phrasal Verb कहा जाता है। ध्यान देंगे, जैसे मैं कहूँ पहला एक, जैसे मैं लिखूं कीप और लिखूं ऑन। कीप एक Verb है और ऑन एक प्रेपोजिशन है। अगर दोनों का अर्थ अलग-अलग जानते हैं तो कीप मतलब रखना और ऑन मतलब पर, तो अर्थ रखना पर क्या है? नहीं, इसका नया एक अर्थ निकल कर आता है और होता है जारी रखना। जारी रखना। मैं कहूं कि please keep on your work, please keep on your progress, progress, अपने विकास को जारी रखो। मैंने क्या कहा? अपने विकास को जारी रखो, यानी यहाँ ये जो है वो कीप ऑन, इसका हिंदी हो जाएगा जारी रखना। क्लियर? तो ऐसे बहुत सारे Verb दिखा रहे हैं। चलिए, पहला था, मैं दूसरा लिख रहा हूं कीप आउट, कीप आउट। फिर इसका अर्थ निकालिए, कीप मतलब रखना, आउट मतलब बाहर, लेकिन दोनों का एक साथ अर्थ ये जब एक साथ आ गए तो इनका हिंदी हो गया मुकर जाना, मुकर जाना यानी किसी वादे से मुकर जाना। जैसे कहें कि a good man, a good man never, a good man never कहेंगे बैक आउट, तो a good man never keep out सिखा रहे हैं, बैक आउट होता है, सॉरी बैक आउट मतलब मुकर जाना। A good man never backs out his promise, एक अच्छा आदमी कभी भी नहीं मुकरता है अपने वादा से। तो बैक आउट का मतलब होता है मुकर जाना। याद रखेंगे, दो प्रेपो-, दो Verb मैंने सिखाया, पहला कीप ऑन जारी रखना, दूसरा बैक आउट यानी मुकर जाना। कीप आउट नहीं, बैक आउट।
चलिए अगला सीखते हैं ब्रिंग और अप। ब्रिंग अप, ब्रिंग मतलब लाना, अप मतलब ऊपर। ब्रिंग अप यानी ऊपर लाना नहीं, इसका दोनों जब एक साथ आ गए तो इसका मतलब हो, हो गया, ब्रिंग अप का मतलब हो गया लालन पालन करना, लालन पालन करना। जैसे मैं कहूं कि आंटी पॉली, चाची Polly bought out, brought up, brought up क्या, किसकी ब्रॉट अप की, तो यहाँ कोई नाम दे दो, हाँ ब्रॉट अप, मान लो टॉमी दे दिए, मान लो राधा दे दिए, मान लो मीरा दे दिए, किसी का भी। यानी आंटी पॉली ने लालन पालन की, टॉमी की लालन पालन की, राधा की की, मीरा की। यानी यहाँ आपने क्या सीखा कि ब्रिंग अप का मतलब होता है लालन पालन करना। क्लियर। अगला है, तीसरा है call off. Call off, call मतलब तो भाई बुलाना और ऑफ मतलब खत्म करना, दोनों का हिंदी यहाँ मिलके होता है समाप्त करना। क्या होता है? समाप्त करना। जैसे मैं कहूं कि the teachers have called off their strike, शिक्षकों ने अपने स्ट्राइक को, बंदी को क्या किया, कॉल्ड ऑफ कर दिया, यानी समाप्त कर दिया। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, आगे को सीखते हैं। आपको भरने के लिए देता है, थोड़ा सा ध्यान रखकर भरेंगे, सही भरेंगे। अब तो चार ऑप्शन दिया रहता है, उसमें एक चूज कर देना है।
जो जितना मैं पढ़ा दे रहा हूँ इसी को याद रखिए, ट्वेल्व में काफ़ी है, इसी के बीच से आपसे पूछे जाता है। अगला है ब्रेक इनटू। ब्रेक इनटू का मतलब है, वैसे तो ब्रेक मतलब तोड़ना, इनटू मतलब में, है ना, लेकिन अगर इसका अर्थ निकालें तो इसका अर्थ होता है सेंध लगाना। सेंध लगाना यानी जबरदस्ती किसी के घर में, किसी के जगह में कहीं पर घुस जाना। बात समझ गए? ब्रेक इनटू का मतलब होता है, जैसे कहेंगे कि a thief broke into my house, यानी एक चोर घुस गया। कहाँ घुस गया? तो क्या सेंध लगा दिया, यानी जबरदस्ती घुस गया। यानी जब सेंध लगाने की बात किया जाए या जबरदस्ती घुसने की बात की जाए तो हम लोग प्रयोग करेंगे ब्रेक इनटू। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। आप देखते चलिए कि मैं क्या कर रहा हूं, एक Verb और एक प्रेपोजिशन, और दोनों का अर्थ कुछ और बता रहा हूं, आप रटते चलेंगे। लिख लें, एक्ट अपॉन। एक्ट अपॉन का मतलब, जब एक्ट मतलब तो ऐसे अभिनय करना होता है और अपॉन मतलब ऊपर, लेकिन जब ये दोनों एक साथ आ जाते हैं तो इसका हिंदी हो जाता है के अनुसार कार्य करना, के अनुसार कार्य करना। जैसे मैं कहूं कि वी शुड एक्ट, तो लिखिए देते, मान लो मैं कहूं कि we should act, we should act upon the advice of advice of our elders. हमें अपने बड़ों की अनुमति पर, अनुमति के यानी बड़ों के सलाह के अनुसार करना चाहिए। यानी एक्ट अपॉन का मतलब हो गया के अनुसार कार्य करना। क्लियर है? आगे ब्रेक आउट। अगला है ब्रेकआउट। ब्रेकआउट का मतलब होता है फैल जाना। क्या करना? फैला देना नहीं, फैल जाना। दोनों में अर्थ है फैलाना और स्ट्रेच मतलब होता है फैलाना। यह है फैल जाना, अपने आप में फैल जाना। जैसे मैं कहूँ कि plague broke out, plague broke out in our society last year, यानी अंतिम साल क्या हुआ था, तो ये ब्रेकआउट हो गया था, प्लेग फैल गया था। तो यहाँ पर आपने देखा कि किस तरह से ये अर्थ बदल रहे हैं। अब मैं कुछ Verb दे रहा हूँ और उसका हिंदी लिख दे रहा हूँ जो आप रट लेंगे और इसी तरह से वाक्य में इसका यूज करना सीखेंगे, क्योंकि इसकी ज़रूरत पड़ती है और यही आपसे पूछे जाते हैं। तो कुछ मैं लिख रहा हूँ, ध्यान से उसका आपको नोट्स बनाने की आवश्यकता है। नोट्स उसकी बना लेंगे, एक एक का नोट्स जरूर बनाएंगे, ठीक है। चलिए, कॉल इन। कॉल इन का मतलब होता है बुलाना। कॉल इन, जिसको भी बुलाना हो आप कॉल इन कर लेना। अगला, कम अक्रॉस, इसका हिंदी होता है अचानक मिलना। अचानक मिलना, किसी से मार्केट में आप अचानक मिल गए तो कहेंगे कम अक्रॉस, ठीक है। आगे, गेट आउट का मतलब होता है बाहर जाना, उठना भी होता है, उठो, गेट आउट, ठीक है। अगला है गेट डाउन। ये सब भी भी आई मैं लिख रहा हूँ, बहुत सारा है, लेकिन जो मैं लिख रहा हूँ वो ट्वेल्व के लिए भी भी आई लिख रहा हूँ। इसका हिंदी होता है उतरना, गेट डाउन, उतर जाओ यार, कहीं से उतारना हो तो, ठीक है। अगला, गेट राइड ऑफ, छुटकारा पाना। गेट राइड ऑफ मतलब होता है छुटकारा पाना, ठीक है। किसी भी चीज से अगर आप छुटकारा पाना चाहते हैं तो कहेंगे गेट राइड ऑफ। क्या कहेंगे? Get ride off. चलिए और भी शब्द है, मैं दे देता हूं। गिव अप, त्यागना, गिव अप त्यागना। गो अवे, गो अवे मतलब होता है चले जाना, चले जाना, ठीक है। लुक आफ्टर, ध्यान से देखिएगा, एगो Verb होगा और एगो प्रेपोजिशन होगा। लुक आफ्टर मतलब होता है देख भाल करना, ठीक है। अगला है इसी का लुक फॉर। लुक फॉर का मतलब होता है ढूंढना, खोजना, तलाश करना, तलाश करना या ढूंढना या खोजना, ठीक है। आगे होता है लुक एट। लुक एट मतलब होता है देखना, लुक एट देखना, ठीक है। वो भी किसको? जो कोई चल चित्र है, जो चल रहा है और उसको देखना होता है तो लुक एट करते हैं, ठीक है। लेकिन किसी चीज़ को टकटकी लगा के देखते हैं तो लुक एट नहीं कहते हैं, वहाँ गेज करते हैं। बहुत सारे आपको शब्द मिलेंगे, आप नोट्स जरूर बनाइए। चलिए अगला, पुट ऑन पहनना, पुट ऑन पहनना, और पुट ऑफ, पुट ऑफ उतारना। क्या करना? उतारना।
जैसे पुट ऑफ माई कोट, यानी अपने अपने कोट को उतार दिया, ठीक है। पुट ऑफ मतलब उतारना, पुट ऑन यानी पहन लेना। आगे देखो पुट आउट। अब पुट आउट का मतलब कुछ अलग ही हो जाता है, साफ अलग। क्या होता है? बुझाना, आग लगा दिया को बोलेंगे put out. Stand by, stand by साथ देना, साथ देना या साथ खड़ा रहना। स्टैंड बाय का मतलब होता है साथ देना या साथ खड़े रहना। चलिए अब कुछ और भी है उसको भी ले लीजिए। रन ओवर, रन ओवर का मतलब होता है कुचल देना, कुचल देना, गाड़ी से कुचल देना, पैरों तले कुचल देना, किसी के चले। गो अहेड, गो अहेड मतलब होता है आगे बढ़ना, आगे बढ़ना। गेट आउट सिखाइए दिए। चलिए इतना शब्द याद रखेंगे, इतना आपके लिए काफ़ी है। और ये ट्वेल्व में जब भी इनसे पूछेंगे क्वेश्चन तो आपको घुरा फुरा कर यहीं से क्वेश्चन पूछने की तलाश की जाती है। तो जो हमने डिफिनिट हम लोग Verb पढ़े थे, उसी Verb में के इसके इतना दूर तक ले गए अब आए। अब हम यहाँ से फिनाइट Verb पढ़े थे, अब यहाँ से हम लोग पढ़ेंगे इनफिनाइट Verb. क्या पढ़ेंगे? इनफिनाइट। यानी फाइनाइट Verb के अंदर हमने ये चीज़ें सीखी, तो फाइनाइट Verb यहाँ से खत्म हो गया, फाइनाइट Verb खत्म। तो आपने देखा फाइनाइट Verb कैसे होते हैं, क्या-क्या होते हैं, और फाइनाइट Verb में आपने सबका transitive verb, intransitive verb, linking verb और Phrasal Verb, इन सबको आपने पढ़ा और सब का आपके पास वीडियो है, आप बेहतर ढंग से देखेंगे, यहाँ से आपके बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।